Hello students, my name is Avinash Jadon and welcome to my channel Tez Padai। और आज मैं लेकर आया हूं Class9th Circle Ex10.3 का क्वेश्चन नंबर 2, जहां पर हम समझेंगे एक क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर 2 को। तो आइए चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 2 हमसे बोलता है suppose you are given a circle, आपको एक सर्किल गिवन है और give a construction to find it centre, और हमें कंस्ट्रक्शन करके इसका सेंटर का पता लगाना है। तो देखिए बड़ा इजी सा क्वेश्चन है, थ्योरम हम पहले ही पढ़ चुके हैं। किसी भी सर्किल का अगर हमको सेंटर फाइंड आउट करना है तो हमको सबसे पहले उस सर्किल पर तीन नॉन कोलिनियर पॉइंट लेने होंगे और उसके परपेंडिकुलर बाइसेक्टर जिस जगह पर टच करेंगे वो कट होंगे या बाइसेक्ट होंगे, उस पॉइंट को हम उस सर्किल का सेंटर कहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लिखते हैं, लेट करते हैं। सबसे पहले let the three non collinear point A, B और C। अब मैंने तीन नॉन कोलिनियर पॉइंट को लेट कर लिया, ठीक है। तो यहाँ पर एक मैंने पॉइंट दे दिया A, यहाँ पर एक पॉइंट दे दिया मैंने B, और यहाँ पर एक पॉइंट दे दिया मैंने C, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट पे क्या लिखना है हमको, join A B and B C. A B और बी सी को हम क्या कर देंगे, ज्वाइन कर देंगे। तो ये हमने उसे ज्वाइन भी कर दिया। अब बोला गया इसमें नेक्स्ट पॉइंट में draw a perpendicular bisector of side AB and BC। Perpendicular bisector करना पड़ेगा, ड्रॉ करना पड़ेगा AB और BC में। तो यहाँ पर हमने परपेंडिकुलर बाइसेक्टर के लिए क्या किया, आधे से थोड़ा सा ज़्यादा लेकर एक आर्क इधर और एक आर्क इधर लगाया, और यहाँ पर भी एक आर्क इधर से और एक आर्क आपका इधर। देखिए अभी यहाँ पर कटा नहीं है, दोबारा से हमें इधर जाना पड़ेगा, then cut. Okay, then हमको मालूम है इधर से भी एक परपेंडिकुलर बाइसेक्टर लगाना पड़ेगा, क्योंकि ये भी साइड हमें परपेंडिकुलर बाइसेक्टर चाहिए। तो इधर भी आधे से ज़्यादा लेंगे, थोड़ा सा कम, थोड़ा सा और कम, बस। Then यहाँ से भी एक आर्क, यहाँ से भी एक आर्क। अब देखिए इधर भी एक आर्क लगाना पड़ेगा हमको, यस, एंड then last में इधर भी यस। तो देखिए यहाँ पर हमारे फोर आर्क्स लग चुके हैं। अब आपको इन आर्क्स को आपस में ज्वाइन कर देना है। तो देखिए ये पॉइंट यहाँ पर है और इसका पॉइंट यहाँ पर है, तो हम इसको ज्वाइन कर देंगे। देखिए ये इस लाइन का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बन चुका है। ठीक है, इसको हम इस लाइन को नहीं, इस परपेंडिकुलर बाइसेक्टर को हम पॉइंट दे सकते हैं एक्स। ओके, then हमको नेक्स्ट भी पॉइंट चाहिए जो कि इस लाइन से बनेगा। तो देखिए यहाँ पर हमारा ये वाली लाइन आ रही है जो कि आगे बढ़कर कुछ इस पॉइंट पर कट कर रही है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर कहाँ है, ये रहा। इसको हम मान लेंगे वाई। अब आपको मालूम है जहां पर ये लाइन कट करी है उस पॉइंट को हम क्या कहेंगे, ओ। अच्छा, इस पॉइंट को हमें याद रखना है कि ये पॉइंट ओ है। जहां पर भी परपेंडिकुलर लाइन बाइसेक्ट करेंगी, लिखना पड़ेगा ये, when two perpendicular line bisect in the circle, bracket लगाकर लिखना पड़ेगा, both are, both lines, not are, both lines are formed by non collinear point, bracket बंद। ये क्यों लिखना पड़ा हमें, both lines are formed by non collinear point, क्योंकि वैसे तो बहुत सारी लाइन हो सकती हैं, सिर्फ नॉन कोलिनियर पॉइंट वाली ही लाइन पर परपेंडिकुलर बाइसेक्टर डलने से उसका सेंटर का पता लगा सकते हैं। तो when two perpendicular line bisect in a circle formed a centre of the, of the given circle या सर्किल। ओके, तो हमको मालूम पड़ चुका है कि इस बड़े वाले सर्किल का सेंटर कहाँ पर है, यहाँ पर है। तो यही हमको फाइंड आउट करना था। वीडियो अच्छी लगी हो, समझ में आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।